Ola uber उसमें चलाएंगे तो क्या आपको प्राइवेट कस्टमर नहीं मिलेगा, आपके लिंक नहीं बनेंगे, आपके पास महीने के 10 12 15 काम प्राइवेट नहीं आएंगे। Hello guys, good morning, welcome back to the channel. मैं हूं ऋषि और आप देख रहे हैं rishi singh vlogs। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तारीख है आज अपनी 6 जून 2023 और समय हो रहा है मेरे भाई दो बज के इक्कीस मिनट का। अब आप सोच रहे होंगे कि आपका भाई इतनी देर में क्यों वीडियो बनाना स्टार्ट कर रहा है, तो मैं बता दूं आपको, मेरे पास एक प्राइवेट राइड आ गई थी भाई लखनऊ की, रिटर्न ट्रिप छब्बीस सौ रुपए की। पहले ही मैं आपको बताया दे रहा हूं। इसका जो खर्चा निकलेगा वो भी मैं आपको बता दूं, डेढ़ सौ रुपए का टोल लगेगा मेरे भाई, साढ़े छह सौ रुपए की गैस लगेगी, ठीक है, क्योंकि मैं आशियाने आया हूं और ये राइड वही वाली है जो अभी तीन चार दिन पहले अपन आए थे ना, जिसमें ये कंफर्मेशन नहीं था कि वापसी की, मतलब वापसी का जाना है कि नहीं जाना, लेकिन लास्ट में वापसी जाना पड़ा था, ठीक है। तो जिसकी तो ये वही वाले भैया हैं, ठीक है दोस्तों, मैं पहले ही आपको बता दे रहा हूँ। तो इसमें बचत भी अपनी अठारह सौ के आसपास ही आएगी यार दोस्त, ठीक है। लेकिन जो आज का मैं वीडियो बना रहा हूँ ना मेरे भाई, वो ये बताने के लिए नहीं बना रहा हूँ कि मैं मतलब कितना कमाऊंगा या कितना बचत होगी या ऐसा कुछ नहीं मेरे भाई। आज के ना मेरे पास दो तीन टॉपिक है जो बहुत ही सॉलिड है, ठीक है, और वो टॉपिक आपको जरूर सुनने चाहिए, ठीक है। तो वीडियो ना बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो फटाफट से चैनल को पहले तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया है, और उसके बाद बेल आइकन बटन तो जरूर से जरूर दबा दीजिएगा। अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले हम लोग बात उन भाइयों के लिए करेंगे जो भाई ये सोच रहे हैं कि हम गाड़ी लें और Ola uber में लगवाएं और किसी दूसरे से चलवाएं, यानी कि किसी ड्राइवर से चलवाएं, ठीक है दोस्तों। तो उनके मन में कहीं ना कहीं ये बात जरूर आती होगी कि भाई हमको गाड़ी नई लेनी चाहिए कि पुरानी लेनी चाहिए। ये वाले जो कंफ्यूजन है मैं तुरंत दूर करता हूं दोस्तों। आपको ना अगर गाड़ी इस वजह से लेने की हम किसी ड्राइवर से चलवाएं, ठीक है ना, तो आपको गाड़ी नई तो भाई मेरे मेरे भाई लेनी नहीं चाहिए। पता है क्यों? क्योंकि अगर आपने नई गाड़ी ले ली और नई गाड़ी लेने के बाद आपकी कम से कम पांच साल की ईएमआई बनेगी कम से कम पंद्रह हजार रुपए के आसपास की, दो चार पांच सौ ऊपर या नीचे, ठीक है, आगे पीछे जा सकता है, चला जाता है, हर किसी का होता है, ठीक है दोस्तों। तो पांच साल के लिए आपकी ये ईएमआई हो गई पंद्रह हजार के आसपास की। अब सपोज कि आपने गाड़ी ले ली, ड्राइवर को दे दी और वो चलाने लगे और पांच छह महीने तो बढ़िया रहा, आपको सब कुछ सही चल रहा, सही दिख रहा है। पांच छह महीने के बाद आपके ड्राइवर साहब अगर गाड़ी सही से नहीं चलाए तब आप क्या करेंगे? वो लाइन आपने सुनी है ना कि Ola की गाड़ी लिए तो हो जाओगे बर्बाद। मेरे भैया हम आपको बताएं ये लाइन वहीं पे सूट करती है। क्यों? क्योंकि आप नई गाड़ी लेके फंस गए हैं इस टाइम पे। उसका रीजन ये है कि पांच छह महीने तो सही चला गाड़ी, गाड़ी की ईएमआई आपको देनी है अभी कम से कम पांच साल, छह महीने भी हटा दो आप तो भी साढ़े चार साल, ठीक है। और छह महीने के बाद आपका काम आ ही नहीं रहा है या ड्राइवर कर नहीं रहा है। क्योंकि भाई मैं किसी पार्टिकुलर एक व्यक्ति को या किसी दो व्यक्ति को नहीं बोल रहा हूँ, देखिए इस मतलब अपने यहाँ पे अलग अलग टाइप के लोग होते हैं। मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि सारे खराब होते हैं, कुछ बहुत अच्छे होते हैं, समझदार होते हैं, काम करते हैं। कुछ के दिमाग की मेंटेलिटी ये होती है कि भाई हमको जिस जितना पैसा मिल रहा है हम उतना ही काम करेंगे, समझ रहे हो आप। उनको मतलब नहीं होता है कि गाड़ी मालिक का बच रहा है नहीं बच रहा है, हम करें नहीं करें, ठीक है, गाड़ी मालिक का गाड़ी मालिक का नुकसान हो रहा है, ऐसा उनसे कोई मतलब नहीं है मेरे भाई, ठीक है। तो अपने यहाँ पे अलग अलग टाइप के लोग हैं, अच्छे मिल गए आपको तब तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ये सोच वाले मिल गए कि हमको जितना पैसा मिल रहा है हम उतना ही काम करेंगे, तब तो फिर आपको समस्या हो जाएगी, क्योंकि आपने तो पांच साल के लिए गाड़ी ले ली है ईएमआई पे, है ना मेरे भैया, तो उसमें आपका अल्टीमेटली लॉस ही है। तो आप सबसे पहले ना हम आपको बताएं, अगर आपके दिमाग में ये आ भी रहा है कि हम गाड़ी लेके किसी ड्राइवर से चलवाएं, तो गाड़ी आपको लेनी चाहिए मेरे भैया सेकेंड हैंड, ठीक है। उसका सबसे अच्छा प्रॉफिट हम आपको ये बताएंगे कि पाँच छह महीने, इसमें पाँच छह महीने रखते हैं, ठीक है मेरे भैया। एक चीज मैं आपको बीच में और बता दूं, फिर मैं कंटिन्यू करूंगा कि कभी-कभी क्या होता है कि यार हम जब कोई बात बता रहे होते हैं ना तो उसको दो तीन बार रिपीट कर देते हैं, तो उसके लिए सॉरी यार, चूंकि हम कोई स्क्रिप्टेड वाली चीजें आपको नहीं बता रहे हैं, ठीक है, जो अंदर का है वही बता रहे हैं, तो कभी-कभी ना बोलते बोलते वो एक एक बात दो तीन बार रिपीट हो जाती है, ठीक है। तो उसके लिए ना अगर कहीं आगे चल के हो जाए तो आप समझ जाना कि ऋषि भाई ने यार पहले बोल दिया और सॉरी भी बोल दिया, ठीक है दोस्तों। तो अब आते हैं हम लोग फिर से उस पर। तो छह अगर आपने नई सेकेंड हैंड गाड़ी ले ली और पाँच छह महीने वो गाड़ी सही चली और पाँच छह महीने के बाद जो है वो गाड़ी आपकी पैसा नहीं ला रही है, ठीक है, मतलब पैसा गाड़ी क्या ही नहीं लाएगी भाई, ड्राइवर ही साहब होते हैं यार, अगर ड्राइवर साहब सही से चलाएंगे तो पैसा आएगा, नहीं चलाएंगे तो नहीं आएगा यार भैया, ठीक है। तो पाँच छह महीने के बाद अगर आपको पैसा नहीं बच रहा है, अगर आपको ये लग रहा है कि हाँ भाई हम लॉस पे जा रहे हैं, तो आपने गाड़ी कितने की सेकंड हैंड खरीदी थी, बहुत ज्यादा खरीदी होगी भाई, पांच लाख की या चार चार से पांच के बीच की ही खरीदी होगी, इससे ज्यादा क्या ही कोई खरीदता है, ठीक है। साढ़े चार लाख हम लोग मान लेते हैं मोटा मोटा, ठीक है दोस्तों। तो आपने साढ़े चार लाख की गाड़ी खरीदी, छह महीने चलवाई, छह महीने के बाद वो पैसा नहीं दे रही है, पैसा नहीं आ रहा, आपका लॉस हो रहा, आपके मन में कहीं ना कहीं ये आ रहा है कि भाई हमको लग रहा है हम गाड़ी बेच दें, तो उस टाइम पे आपका लॉस पता है कितना होगा मेरे भैया, एक रुपए का नहीं होगा। पता है क्यों? साढ़े चार की आपने गाड़ी खरीदी, आप छह महीने बाद भी उसको बेचते हो तो वो चार लाख की बिक जाएगी, चार लाख का तो आपका ये सीधा सीधा ये आ गया आपके पास आ गया ना। उसके बाद पांच छह महीने आपका अगर जो सही चला है, जो हम ये जोड़ रहे हैं कि पांच छह महीने आपकी सही चले, पांच दस हजार रुपए तो वो आपके पास आएंगे ही ना, तो जो आपका वो पचास उधर कम मिला है ना आपको, साढ़े चार में आपको चार ही मिला, तो वो पचास आपका इधर पांच छह महीने जो आपका काम थोड़ा ठीक हो गया, पांच दस हजार आपके पास हर महीने आ गए, वो वहां से कवर हो जाएंगे। आपका लॉस कितना हुआ, एक रुपए का भी नहीं। वहीं अगर आप नई गाड़ी खरीद के उसकी ईएमआई पांच साल की बनवाते हैं तो भैया आप जाएंगे फर्स्ट, क्योंकि आपके पास कोई सेकंड ऑप्शन होगा ही नहीं। अगर आप उस टाइम पे गाड़ी बेचते भी हैं तो आपको कम से कम डेढ़ से दो लाख ढाई लाख रुपए का लॉस तो मेरे भाई हो ही जाना है, ठीक है। अब आप बताइए कि हम यहाँ पे गलत हैं कि नहीं है, मतलब सॉरी हम सही हैं कि गलत हैं, ठीक है भैया। अगर गलत हो, आपको लग रहा हो कि मेरी बात कहीं ना कहीं खराब है, ठीक है, तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा, हम उस बात को क्लियर भी करेंगे। पहली चीज तो ये। अब हम लोग आते हैं दोस्तों अपनी दूसरी बात पे, जो कि मेरे हर दूसरे दिन कमेंट सेक्शन में जरूर होता है, और बात वो है ये कि भैया पंद्रह हजार रुपए के आसपास की अगर ईएमआई होती है तो वो निकलती है कि नहीं निकलती है। तो मेरे भैया इसका जवाब तो ये है कि जरूरी नहीं है कि आप Ola uber चला रहे हैं तभी आपकी पंद्रह हजार की ईएमआई निकले, ठीक है। जरूरी नहीं है कि आप भाई रोज के पंद्रह घंटे चला रहे हो तभी आपकी निकले, नहीं, आप आराम से भाई जो जेन्युइन दस बारह तेरह घंटे चलाइए, ठीक है, और आपकी ईएमआई बहुत आसानी से निकलेगी। और भाई कभी कभी ना किसी किसी की तो एक ही हफ्ते में निकल जाती है, हम दस दिन पकड़ ले रहे हैं भाई, दस दिन में आपकी पंद्रह हजार की ईएमआई नहीं निकलेगी क्या? मतलब आप रोज पर डे का छह सात आठ सौ रुपए भी नहीं बचा पाओगे, मतलब आराम से बचता है यार, ठीक है। और एक चीज मैं आपको और बता दूं, ठीक है, ये तो रही स्टार्टिंग की बात, जब आपके प्राइवेट कस्टमर नहीं होते मेरे भाई, ठीक है। अब हम तो ढाई साल से चला रहे हैं, मेरे तो प्राइवेट कस्टमर, मेरी महीने की कम से कम दस से पंद्रह बुकिंग प्राइवेट आती है मेरे भाई। आप तो, आप लोग तो रोज ब्लॉग देख ही रहे हैं, ठीक है, लगभग दस से पंद्रह काम मेरे प्राइवेट निकल आते हैं। पिछले तीन दिन से हम प्राइवेट काम कर रहे हैं यार भाई, ठीक है। तो आप जब पाँच छह महीने गाड़ी चला लेंगे और Ola uber उसमें चलाएंगे तो क्या आपको प्राइवेट कस्टमर नहीं मिलेगा? आपके लिंक नहीं बनेंगे, आपके पास महीने के दस बारह पंद्रह काम प्राइवेट नहीं आएंगे? भाई सबके पास आते हैं तो आपके पास भी आएंगे। जब आपके पास ये वाला रूटीन हो जाएगा ना कि आपके पास Ola का भी काम आ रहा, आपके पास uber का भी काम आ रहा, कभी कभी Ola uber नहीं आ रहा लेकिन आपके पास प्राइवेट का काम आ रहा, आपका लॉस नहीं हो रहा, दिन खराब नहीं जा रहा, तो भाई पंद्रह हजार रुपए की ईएमआई कोई मायने ही नहीं रखती यार, बहुत आसानी से निकलती है, सबकी निकलती है, आपकी भी निकलेगी। उसके लिए तो इतना सोचने वाली बात है ही नहीं मेरे भाई। इसी बात पे एक टॉपिक और भी है कि स्टार्टिंग में मतलब गाड़ी जब नई लेते हैं तो काम आता है कि नहीं आता है। देखो भैया, आप नई गाड़ी लेने जा रहे हो, ठीक है, आप पैसा फंसाने जा रहे हो, ये बात तो हम मानते हैं, और कहीं ना कहीं ये बात सच भी है कि आपके दिमाग में ये चीज जरूर से जरूर आएगी। लेकिन भैया आप एक चीज सोचिए कि अगर हमको पहले से सारी चीजें पता हो तो फिर कितना ही अच्छा हो, हर किसी को कहाँ पता होती है यार। अब किसी ने गाड़ी खरीदी, वो दो साल चला के बेच देते हैं, उनको थोड़ी नहीं पता था कि हम दो साल में बेच देंगे। और किसी ने खरीदी, वो ढाई साल से ईएमआई दे रहा है और वो आगे भी देगा, बाबा की दया रही तो, ठीक है। पहले से चीजें नहीं पता होती यार, वो चीजें तब पता चलेंगी जब आप काम करेंगे, और काम करेंगे तो काम आएगा। अब ऐसे अगर देखें तो हम सरकारी नौकरी की बात करें भाई, मतलब लड़के क्या करते हैं भाई, अपने अपनी लाइफ के चार चार पाँच पाँच छः छः साल बर्बाद कर देते हैं, सात सात साल आठ आठ साल बर्बाद कर देते हैं भाई। मतलब बहुत पढ़ते हैं, दिन के दस दस बारह बारह घंटे पढ़ रहे होते हैं, उनको श्योरिटी होती है क्या कि भाई उनकी नौकरी लगी जाएगी? वो तो अपना काम कर रहे हैं ना भाई, आगे बाबा के ऊपर है, बाबा चाहेंगे तो उनकी नौकरी लगवा देंगे, उन्होंने मेहनत करी होगी, उनका लक साथ देगा, उनकी किस्मत साथ देगी, तभी उनकी नौकरी लगेगी, है ना मेरे दोस्तों। तो पहले से कोई कैसे बता सकता है कि भैया आपके पास काम आएगा कि नहीं आएगा यार, वो तो आपके ऊपर है ना, आप काम करोगे तो क्यों नहीं आएगा भैया, बिल्कुल आएगा यार, ठीक है, हर किसी के पास आता है। अब आप काम करना ही नहीं चाह रहे हो, ठीक है, तो उसके लिए तो कोई क्या ही कर सकता है। लेकिन भाई आपके मन में अगर कहीं ना कहीं ये आ रहा है कि काम आएगा स्टार्टिंग में कि नहीं आएगा, तो भैया सबके पास आता है, सब करते हैं। हम, हम, हमने, हम भी कभी नए ही थे, ठीक है। जो पुराने जिनके, जिनकी गाड़ियां फ्री हो गई हैं, जो कल अपने मनोज भैया थे, आपको पता है उनकी पिछले महीने की लास्ट ईएमआई गई, साढ़े चार साल उन्होंने चलाया है, साढ़े चार साल उन्होंने ईएमआई दी है, उन्होंने अपनी गाड़ी फ्री कर ली है। सोचो आप कि अब वो पांच साल अपनी गाड़ी को चला लेंगे तो कितना पैसा बचा लेंगे। तो भाई पहले से चीजें नहीं पता होती हैं, जब आप करते हैं तभी पता चलती हैं, ठीक है मेरे दोस्तों। बाकी मेरे हिसाब से ना मतलब ये चीज आपको काफी पसंद आई होगी और नहीं भी आई है तो कोई बात नहीं यार, मेरा काम है बताना। अब आप लोगों के ऊपर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। और बाकी ना मेरे कस्टमर जो थे उनका फोन आ चुका है दोस्तों, तो अभी ना मैं उनको जा रहा हूँ लेने और उनको लेके सीधा जाऊंगा कानपुर। और मेरी बचत इस राइड की आ जाएगी अपनी कितनी, अट्ठारह सौ रुपए की, ठीक है दोस्तों। आज का काम तो अपना फिक्स है। और यहाँ से चल के भाई दो बज के कितना पैंतालीस मिनट हो रहा है, तीन मतलब पाँच साढ़े पाँच बजे तक अपन कानपुर पहुंच जाएंगे। तो उसके बाद सीधा देखो अगर मन किया तो Ola चलाएंगे, मन नहीं किया तो Ola नहीं चलाएंगे, क्योंकि अपना काम तो इधर हो ही जाएगा, है ना दोस्तों। तो इसी के साथ ना ब्लॉग को करते हैं यहीं से एंड। और बाकी चैनल को दोस्तों आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ना फटाफट से कर लीजिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिएगा दोस्तों। मुलाकात होगी कल आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, खिलखिलाते रहें और देखते रहें rishi singh vlogs। और मेरी कोई भी बात अगर आपको खराब लगी हो, बुरी लगी हो, तो उसके लिए ना दिल से सॉरी मेरे भाई, ठीक है। Bye bye, good night.